मीठे बच्चे, बाप और दादा की भी वंडरफुल कहानी है। बाप जब दादा में प्रवेश करे तब तुम ब्रह्मा कुमार कुमारी वर्षे के अधिकारी बनो। प्रश्न, निश्चित ड्रामा को जानते हुए भी तुम बच्चों को कौन सा लक्ष्य अवश्य रखना है? उत्तर, पुरुषार्थ कर गैलप करने का, अर्थात विनाश के पहले बाप की याद में रह कर्मातीत बनने का लक्ष्य अवश्य रखना है। कर्मातीत अर्थात आयरन एजेड से गोल्डन एजेड बनना। पुरुषार्थ का यही थोड़ा सा समय है, इसलिए विनाश के पहले अपनी अवस्था को अचल अडोल बनाना है। ओम शांति। ये दोनों कौन कहते हैं? एक था बाबा, एक था दादा। कहानी सुनाते हैं ना, एक था राजा, एक थी रानी। अब यह फिर है नई बात। एक बाबा एक दादा। तुम कहेंगे पांच हजार वर्ष पहले भी एक था शिव बाबा, दूसरा था ब्रह्मा दादा। अब शिव के बच्चे तो सब है, सभी आत्माएं एक बाप की संतान है, वह तो है ही है। ब्रह्मा के बच्चे ब्राह्मण भी थे। प्रजापिता ब्रह्मा की संतान ब्रह्मा कुमार कुमारियां थी। उन्हों कौन पढ़ाते थे? शिव बाबा। प्रजापिता ब्रह्मा की ये ब्रह्मा कुमार कुमारियां ढेर बच्चे हैं। ब्रह्मा कुमार कुमारियां मानते हैं बरोबर हम शिव बाबा के बच्चे भी हैं, पोतरे भी है। बच्चे तो है ही, अब पोतरे बने हैं। ब्रह्मा द्वारा दादे से वर्षा लेने। अभी तुमको दादे से वर्षा मिलता है, जिसको शिव बाबा कहते हैं। परंतु ब्रह्मा कुमार कुमारियां होने कारण उनको हम दादा कहते हैं। वर्षा दादे का है, ब्रह्मा दादा का नहीं। वैकुंठवासी बनने का वर्षा मिलता है। बच्चे जानते हैं स्वर्गवासी बाप द्वारा ही बना जाता है।
आधा कल्प वर्षा पाते हो, तुमको श्राप मिलता है रावण से, नीचे उतरते आते हो, जैसे कि ग्रहचारी बैठती है नीचे उतरने की। अभी तुम बच्चे समझते हो हमारी ग्रहचारी राहु की दशा पूरी हुई। राहु की दशा है सबसे बुरी, ऊंच ते ऊंच बृहस्पति की दशा, फिर राहु की दशा बैठी तो पांच विकारों के कारण हम काले हो गए। अब फिर बाप कहते हैं दे दान तो छूटे ग्रहण, है तुम्हारी बात। उन्होंने फिर सूर्य चंद्रमा का ग्रहण समझ लिया है। जब ग्रहण लगता है तो दान मांगते हैं। यहाँ बाप तुमको कहते हैं पांच विकारों का दान दो तो ग्रहचारी उतर जाएंगी। इन विकारों से ही पापात्मा बने हो। मुख्य है देह अभिमान। पहले ऐसा सतो प्रधान थे, फिर सतो रजो तमो बने हैं, चौरासी जन्म लिए हैं, ये तो पक्का निश्चय है। बरोबर देवताएं ही चौरासी जन्म लेते हैं, पहले उनको ही मिलना है बाप से। गाया भी जाता है आत्माएं परमात्मा अलग रहे। बाप कहते हैं पहले पहले तुमको सतयुग में भेजा था, फिर अभी तुम ही आकर मिले हो। आगे तो सिर्फ गाते थे, उनका यथार्थ अर्थ अभी बाप बैठ समझाते हैं। सभी वेद शास्त्र जप तप स्लोगन आदि जो भी है सबका सार बाप बैठ समझाते हैं। चक्कर तो बिल्कुल सहज है। अभी कलयुग और सतयुग का संगम है, लड़ाई भी सामने खड़ी है, यह भी तुमको निश्चय है। सतयुग की स्थापना होती है, कलयुग में जितने भी हैं उन सब के शरीर खलास हो जाएंगे, बाकी आत्माएं पवित्र बन हिसाब किताब चुकतू कर जाएंगी। आत्माएं शरीर छोड़ चली जाएंगी, ये तुम्हारी बुद्धि में अभी है। जब तक हम कर्मातीत अवस्था को पाए, तब तक संगम पर खड़े हैं। एक तरफ है करोड़े मनुष्य, दूसरे तरफ हो सिर्फ तुम थोड़े से। तुम्हारे में भी कितने हैं जो निश्चय बुद्धि होते जाते हैं। निश्चय बुद्धि विजयंती, फिर जाकर विष्णु के गले की माला बनेगी। एक है रुद्राक्ष की माला, दूसरी है रुंड माला। उस रुंड माला में छोटे छोटी शक्ल होती है, ये निशानी है। हम आत्माएं ही आकर फिर बाप के गले की माला के दाने बनेंगे। फिर यहाँ आएंगे नंबरवार। माला आठ की भी है, एक सौ आठ की भी है, सोलह हजार एक सौ आठ की भी के दाने बनेंगे। अब सोलह हजार है या पाँच दस हजार है, उनका कोई हिसाब नहीं निकाला जाता। ये मालाएं गाई जाती है। बाबा कहते हैं ये सब तुम क्यों विचार करते हो? जितने भी राजाएं कल्प पहले सतयुग त्रेता में बने हैं उतने ही बनेंगे। सौ बने या दो तीन सौ बने, यह पूछना नहीं है। बाप कहते हैं तुम जितना नजदीक आते जाएंगे तो यह सब बातें समझ में आएंगी। आज हम यहाँ हैं, कल विनाश होगा, फिर सतयुग में थोड़े से देवी देवताएं होंगे, बाद में वृद्धि को पाते हैं। सतयुग के आसार भी दिखाई पड़ते हैं। बाकी लाखों जाकर रहेंगे, फिर लाख रहे व नौ दस लाख रहे, एक्यूरेट नहीं कह सकते। जब एक्यूरेट संपूर्ण बनने के लायक बनेंगे तब तुमको और जास्ती साक्षात्कार हो जाएगा। अभी तो बहुत कुछ समझने का समय पड़ा है, बहुत साक्षात्कार करते रहेंगे। लड़ाई की तैयारियां भी बहुत होती रहती है, सब चीजें महंगी होती जाएंगी। विदेश में भी अब खूब टैक्स आदि लगते रहेंगे। बहुत बहुत महंगाई होकर फिर एकदम सस्ताई हो जाएंगी। सत्युग में कोई चीज पर खर्चा नहीं होगा, सब खानियां आदि भरपूर हो जाएंगी।
नई दुनिया में वैभव बहुत होते हैं। लक्ष्मी नारायण के पास बहुत वैभव थे ना। श्रीनाथ द्वारे में मूर्तियों के आगे भी कितने वैभवों का भोग लगाते हैं। वहाँ बहुत माल बनाते हैं और खाते रहते हैं। कहेंगे हम देवताओं को भोग चढ़ाते हैं, कहेंगे देवताओं को भोग नहीं लगाएंगे तो वो नाराज हो जाएंगे। अब इसमें नाराज होने की तो बात ही नहीं। तुम कोई पर भी नाराज नहीं होते हो। जानते हो ड्रामा अनुसार ये विनाश होना ही है। कलयुग से बदलकर सतयुग होगा। हम ड्रामा को समझते हैं, जो ड्रामा अभी नया चक्कर शुरू होता है। तुम भी ड्रामा के वश हो। ड्रामा अनुसार बाप भी आया है। ड्रामा में एक मिनट भी नीचे ऊपर नहीं हो सकता है। जैसे बाबा आया तुमने देखा, कल्प बाद भी हूबहू ऐसे होगा। शास्त्रों में तो कल्प की आयु लंबी लिख दी है। अभी तुम बच्चों के बुद्धि में है बरोबर विनाश सामने खड़ा है। अभी तुम गैलप कर रहे हो। जानते हो बाप को याद कर हमको कर्मातीत अवस्था को जरूर पाना है, अर्थात आयरन एजेड से गोल्डन एजेड बनना है। अगर अभी पुरुषार्थ नहीं करेंगे तो पद भ्रष्ट हो जाएगा। हे आत्माएं, अभी तुम पतित बन गई हो। यह भी जानते हो बहुत किस्म के आएंगे जो और धर्म में बदली हो गए है, जो निकल कर आते रहेंगे, आकर अपना पुरुषार्थ करते रहेंगे बाप से वर्षा पाने का। ब्राह्मण धर्म में आकर फिर देवता धर्म में आएंगे। ब्राह्मण धर्म में नहीं आएंगे तो देवता धर्म में कैसे आएंगे? ब्राह्मण दिन प्रतिदिन वृद्धि को पाते रहेंगे। देखेंगे विनाश सामने आ गया, ये तो ठीक कहते हैं। फिर वृद्धि होती जाएंगी। ब्राह्मणों का जार वृद्धि को पाकर फुल हो जाएगा, फिर वापस जाएंगे। देवताओं का जार फिर बढ़ेगा। अभी तुम संगम पर राजयोग सीख रहे हो। इस संगम को कल्याणकारी युग कहा जाता है।
संगम का ही गायन है, गंगा सागर का मेला दिखाते हैं, वह सब है भक्ति मार्ग का। ये है ज्ञान सागर, और ज्ञान सागर से निकली हुई ज्ञान गंगाएं। ज्ञान सागर से पतित पावन अक्षर लगत, लगता है, वह समझते हैं पतित पावनी गंगा है, और फिर गंगा में स्नान करते ही आते हैं। ये नदियां तो सत्य से लेकर चलती आती है, आजकल तो नदियां भी कहाँ कहाँ डुबो देते हैं। प्रकृति भी तमो प्रधान, सागर भी तमो प्रधान हो पड़ा है। सागर थोड़ी सी उछल खाएगा तो सब कुछ खलास कर देगा। सतयुग में सिर्फ हम थोड़े ही भारत में रहते हैं। यमुना के किनारे पर दिल्ली परस्तान थी, फिर बरनी है। सतयुग में थोड़ी ही जीवात्माएं रहती है, फिर धीरे धीरे आती जाती है। अभी है कलयुग का अंत, कितने ढेर मनुष्य हो गए हैं। बेहद का नाटक है जिसको अच्छी रीत समझना है। भल कोई अपने को एक्टर समझते हैं भी है, परंतु कल्प पांच हजार वर्ष का है, यह किसको भी पता नहीं है। कहाँ चौरासी जन्म, कहाँ चौरासी लाख। अभी तुम रोशनी में हो, तुमको बाप से वर्षा मिलता है। बाप कहते हैं मन मना भव, बाप को याद करना है। शिव भगवान वाच, कृष्ण थोड़े ज्ञान का सागर है। भगवान की की महिमा में और देवताओं की महिमा में बहुत अंतर है। बाप जो नई रचना रचते हैं उनकी महिमा है सर्वगुण संपन्न। अभी तुम ऐसे बन रहे हो, बाप की महिमा और इनके महिमा में रात दिन का फर्क है। यह राजयोग है ना, गाया भी जाता है। भगवान राजयोग सिखलाते हैं, वो है निराकार, तो जरूर निराकार से साकार में आना पड़े। भगवान की इतनी महिमा है तो जरूर आना ही पड़े। उनका जन्म दिव्य अलौकिक है और किसका दिव्य जन्म नहीं गाया जाता। यह भी बच्चों को समझाया है। एक होता है अलौकिक बाप, दूसरा है परलौकिक बाप, जिसको ही भगवान का याद करते हैं, और तीसरा है अलौकिक बाप।
यह फिर वंडरफुल बाप है। यह बाप एडॉप्ट करते हैं तो बीच में यह अलौकिक आ जाता है। प्रजापिता ब्रह्मा की कितनी ढेर बच्चे है। शिव बाबा आकर ब्रह्मा द्वारा तुमको अपना बनाते हैं। कितनी ब्रह्मा कुमार कुमारियां बनती है। लौकिक बाप को तो करके आठ दस बच्चे होंगे। अच्छा, शिव बाबा भी है परलौकिक बाप, उनके तो अनेक बच्चे हैं। सभी आत्माएं कहती है हम सब ब्रदर्स हैं। अब सत्संगम पर फिर अलौकिक बाप मिलता है। यह ज्ञान तुमको वहां नहीं रहेगा। प्रजापिता ब्रह्मा बाप मिलता ही तब है जबकि बाप आकर नई सृष्टि रचते हैं। तो यह अलौकिक जन्म हुआ ना, इसको कोई समझ नहीं सकते। वह लौकिक, वह परलौकिक, और ये है संगम युगी अलौकिक बाप। लौकिक बाप तो सतयुग से लेकर होते आए हैं, परलौकिक बाप को वहां कोई याद नहीं करते, वह होता ही है एक बाप। हे भगवान, हे परमात्मा कहकर याद नहीं करते हैं। फिर द्वापर में जब भक्ति मार्ग शुरू होता है तो दो बाप होते हैं, संगम पर ही तीन बाप। प्रजापिता ब्रह्मा भी अभी मिलता है। अभी तुम उनके बने हो, जानते हो यह अलौकिक बाप है। अभी तुम इन बातों को अच्छी रीत जानते हो और याद करते हो। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। सत्युग में याद करने की दरकार ही नहीं। दुख में परलौकिक बाप का सब स्मरण करते हैं। ये तो बिल्कुल सहज बात है। सत्युग त्रेता में एक बाप होता है, द्वापर में दो बाप होते हैं। इस समय तुम अलौकिक बाप के बच्चे बने हो, जिस द्वारा तुम वर्षा लेते हो। तुम बच्चे ही ब्राह्मण बनते हो, जो फिर देवता बनेंगे। विनाश भी तुम्हारे को ही देखना है, जो तुम्हें आंखों से देखेंगे, बाम छोड़ेंगे, मनुष्य तो मरेंगे। जापान में भी बाम छोड़ा।
देखा न कैसे मनुष्य मरे। अब यहाँ लड़ाइयाँ लगती रहती है। खुद भी कहते हैं हम तंग होते जाते हैं। दस दस वर्ष तक भी लड़ाई चलती रहती है। बाम्स में तो चपटी में सब खलास हो जाएंगे। चिंगारी लगती है तो शहर नष्ट हो जाते हैं। यह तो बाम्स है, आग भी लगनी है। अभी तुम बच्चे जानते हो बाप आए ही है स्थापना और विनाश कराने, तो जरूर यह भी होगा। पुरुषार्थ करने का अभी समय है। माया घड़ी घड़ी तुम्हारा बुद्धि योग तोड़ देती है। अर्जुन तुम अडोल स्थिर कहाँ बने हो? कहते हैं बाबा माया के तूफान बहुत आते हैं, कोई तो सारे दिन में घंटा आधा भी याद नहीं करते। बाप कहते हैं तुम कर्म योगी हो, आठ घंटा तो यह सेवा करनी है, आठ घंटा याद कर सको इतना पुरुषार्थ करना है। याद करते रहने से विक्रम विनाश होंगे। इसको ही योग अग्नि कहा जाता है। ये है मेहनत। गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए सिर्फ याद करना है। यह भी बाबा बतलाते हैं कि जिन्होंने गृहस्थ छोड़ा है, बच्चे बने हैं, वह भी इतना याद नहीं करते हैं। घर में रहने वाले और ही जास्ती याद करते हैं। अर्जुन और भील का भी मिसाल देते हैं ना। मेहनत है, बाप को याद करना है और चक्कर को समझना है। महाभारत लड़ाई भी जरूर लगेंगी, सत्युग में थोड़े ही लगेंगी। तो तुम बच्चों को अंधों की लाठी भी बनना है, सबको रास्ता बताना है कि बाप को याद करो, चक्कर को याद करो, स्वदर्शन चक्रधारी बनो। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रीत मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
अभी धारणा के लिए मुख्य सार, कम से कम आठ घंटा याद में रहने का पुरुषार्थ करना है। अपनी अवस्था अचल अडोल रखने के लिए याद का अभ्यास बढ़ाना है, गफलत नहीं करनी है। दूसरी पॉइंट है, यह ड्रामा बिल्कुल एक्यूरेट बना हुआ है, इसलिए किसी पर भी नाराज नहीं होना है, निश्चय बुद्धि बनना है। वरदान, दिल में सदा एक राम को बसाकर सच्ची सेवा करने वाले माया जीत विजयी भव। हनुमान की विशेषता दिखाते हैं कि वह सदा सेवादारी महावीर था, इसलिए खुद नहीं जला, लेकिन पूंछ द्वारा लंका जला दी। तो यहाँ भी जो सदा सेवादारी है वही माया के अधिकार को खत्म कर सकते हैं। जो सेवादारी नहीं वो माया के राज को जला नहीं सकते। हनुमान के दिल में सदा एक राम बसता है, तो बाप के सिवाय और कोई दिल में न हो, अपनी देह की स्मृति भी न हो, तब माया जीत विजयी बनेंगे। अभी लास्ट में स्लोगन है, जैसे आत्मा और शरीर कंबाइंड है, ऐसे आप बाप के साथ कंबाइंड रहो। ओम शांति।